हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। फ्रेंड्स, आज हम मलाई का मक्खन कैसे बनाएं ये सीखेंगे। तो फ्रेंड्स, उसके लिए सबसे पहले हमें मलाई चाहिए। तो मलाई कहाँ से आएगी? ये देखें, ये मैंने जो दूध लिया था सुबह उसको मैंने बॉईल कर लिया और उसके ऊपर ऊपर ये मलाई आ गई है इस पे भी। तो अब इस मलाई को हम पहले सबसे इसमें से निकाल लेंगे। हाँ जी फ्रेंड्स, देखें ये को ऐसे नाइफ से हम उतार लेंगे और इसको ऐसे मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम इसको छन्नी को रख के ऐसे छान लेंगे और आराम से मलाई छन्नी में आ जाएगी। तो ये बड़ा इजी तरीका है दूध से मलाई निकालने का। तो ये देखिए, मैंने ये फाइव डेज़ की मलाई ले ली है। अब इसका हमने butter कैसे बनाना है, मक्खन कैसे बनाना है, इसके लिए हमने ये दही ले लेना है। तो दही को मैंने एक चम्मच दही का इसमें डाल के इसको मिक्स कर देना है और इसको मैंने होल नाइट मतलब सारी रात ऐसे रख छोड़ना है। उसके बाद हम इसका सुबह मक्खन बनाना स्टार्ट करेंगे। तो फ्रेंड्स, मलाई में मैंने दही डाल के जो रख दिया था उसको रखे हुए सात से आठ घंटे हो गए, सुबह हो गए हैं। तो अब इसका हम मक्खन बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए हमने इस मलाई को एक बड़े पतीले में या पैन में निकाल लेना है। तो फ्रेंड्स, ये मैंने पतीले में निकाल ली है सारी मलाई। अब इसका हम मक्खन बनाना स्टार्ट करेंगे। ये ब्लेंडर मैंने लेना है, मिक्स मधानी भी इसको बोल सकते हैं हम। इससे हमने पाँच मिनट तक ऐसे इसको चलाना है, ऐसे रोकते हुए हमने इसको मिक्स कर लेना है। तो फाइव मिनट लगेंगे, उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखें फ्रेंड्स, ये मलाई जो है गाढ़ी हो रही है, इस पर मक्खन आ रहा है। तो थोड़ी देर अभी हमने इसको और मिक्स करना है। देखिए ये ऐसा हो गया गाढ़ा। तो अभी ये मधानी चलानी थोड़ी मुश्किल हो जाती है, तो फिर भी हमने अभी इसको थोड़ा सा मिक्स और करना है जब तक ये पानी नहीं छोड़ता। ये देखिए फ्रेंड्स, अब ये इसमें से लस्सी ऊपर आ गई है। तो ये butter बन गया, अब मक्खन बन गया। तो अब इसको हम निकालना कैसे इसमें से वो देखते हैं। तो इसके लिए मैंने इसमें ये पानी डाल देना है। तो गर्मी हो अगर तो फिर हमने ठंडा पानी डालना है, अगर विंटर है तो सिंपल पानी भी हम डाल सकते हैं। तो उसके बाद इसको थोड़ी देर हिलाना है। ये देखें फ्रेंड्स, ये मक्खन अब ऊपर आ गया। अब इसको हम इस स्पून की हेल्प से ऐसे इस बाउल में निकाल लेंगे ऐसे। ये देखें, ऐसे करके हम सारा मक्खन इसमें निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स, जब हम ये मक्खन इसमें डालते हैं बाउल में ना, तो ये ऐसे करके हमने ऐसे सेट करना है। तो इसमें से ये लस्सी जो है सारी ऊपर आ जाएगी। इसको हमने ऐसे वापस निकाल देना है ऐसे। ये देखें, मैंने सारा मक्खन इस बाउल में निकाल लिया। बहुत ही अच्छा मक्खन जो है बन के तैयार हो गया है। फ्रेंड्स, इसी वे से आप जो मक्खन है उसको बनाएं, बड़ा ही इजी वे है। ये देखिए कितना अच्छा मक्खन बना है और पराठियों के साथ आपको खाएंगे तो बड़ा ही टेस्टी लगेगा। तो आप इसी वे से बनाएं और मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए।